Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में ये देखेंगे बेटा, जो भी छात्र BA 1st semester में है उसके लिए हम Sociology का पेपर लेके आए हैं। Sociology का पेपर है जिसमें समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में संबंध इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये मोस्ट important question है। इसके अलावा कुछ और देखने की जरूरत, देखो मैं आपको बता दूं, मैंने आपको important question दिए हैं, केवल 15 से 16 क्वेश्चन दिए, आप उतने क्वेश्चन को याद कर लेना, 85% प्लस मिलेगा और उन क्वेश्चनों के answer ही मैं करा रहा हूं। इसके अलावा कुछ और नहीं करा रहा हूं फालतू का, याद करके चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। आप हमारी इसकी PDF भी डाउनलोड कर पाएंगे। PDF का link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस नोट्स का आप जो देख रहे हैं ना, इसका नोट्स बना रखा है हमने और इसका link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम पर दे रखा है। टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ, टेलीग्राम पर जैसे टच करोगे पूरा नोट्स खुल जाएगा, आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, चलो अब यहां देखो समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में संबंध क्या होता है ये बताना है। समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में संबंध बताना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। देखो यहां से देखेंगे सभी लोग। अब यहां देखो क्या दे रखा है हमें, समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में संबंध बताना है। तो देखो यहां बोला गया है मनोविज्ञान के अंतर्गत प्राणी की मानसिक पद्धतियों का अध्ययन किया जा सकता है या किया जाता है। ठीक है, अब यहां बोला गया है कि जो मनोविज्ञान है के अंतर्गत क्या होता है, जो मनोविज्ञान होता है उसके अंतर्गत जो प्राणी होते हैं, प्राणी जीव जंतु होते हैं, उनकी मानसिक स्थिति, मतलब कि उनके मन की मानसिक स्थिति का अध्ययन किया जाता है। उसके मन में क्या चल रहा है, मानसिक स्थिति कैसी है, उसका अध्ययन किया जाता है। ठीक है, तो प्राणी की जो मानसिक स्थिति है उसका अध्ययन किया जाता है। जैसे कि कैसे, कौन कौन सी स्थितियां, जैसे कि प्रेम के बारे में, ईर्ष्या के बारे में, कल्पना क्या कर सकता है वो व्यक्ति, ठीक है, और दृश्य क्या है, स्वभाव क्या रहता है उस व्यक्ति का, और मानसिक तत्व भी है। ये क्या है, आदि मानसिक तत्व होते हैं, जैसे कि प्रेम हो गया, ईर्ष्या हो गई, कल्पनाएं हो गई, ये कल्पना क्या कर रहा है, तो उनका जो अध्ययन करता है वो मनोविज्ञान करता है। साथ ही साथ ये बोला गया ये तत्व कह रहा है, ये तत्व मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। ये जो तत्व दे अपने देखे गए हैं कि ईर्ष्या, प्रेम, कल्पना, ठीक है, सद्भाव वगैरह, ये सब क्या होते हैं, ये मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अब यहां देखो कह रहा है क्रोध, घृणा, आवेग, प्रशंसा, ठीक है, सॉरी प्रसन्नता कह सकते हैं, प्रसन्नता वगैरह, आवेग, प्रसन्नता और आदि के द्वारा प्राणी के आंतरिक भावों का पता लगाया जा सकता है। मतलब क्या होता है, मनोविज्ञान के द्वारा हम क्या कर सकते हैं कि व्यक्ति के क्रोध, घृणा, आवेग और प्रसन्नता, प्रसन्न मतलब उसको प्रसन्न कैसे हुआ, प्रसन्नता आदि के द्वारा, आदि के द्वारा हम क्या कर सकते हैं कि प्राणी की आंतरिक भावों का पता लगाया जा सकता है कि वो क्यों है, किस कारण हुआ, ये उसके अंदर की भावना क्या है, उन भाव कौन से हैं, उनका पता लगाया जा सकता है। उसके बाद में कह रहा है इन सबका अध्ययन मनोविज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। इन जो सबका अध्ययन देख रहे हैं ना, इनका मनोविज्ञान के अंतर्गत रखा जाता है और यह अध्ययन किया जाता है। बोला गया है कि समाजशास्त्र में सामाजिक संबंधों का अध्ययन किया जा सकता है, समाजशास्त्र के अंतर्गत सामाजिक सामाजिक संबंधों का अध्ययन किया जा सकता है, जबकि सामाजिक संबंध प्रेम, घृणा, ईर्ष्या, द्वेष, सद्भाव, सहमति आदि के आधार पर ही बनते बिगड़ते हैं। ये बोला गया है बनते बिगड़ते हैं। इस प्रकार समाजशास्त्र और मनोविज्ञान परस्पर घनिष्ठ संबंध रखते हैं। इस प्रकार क्या होता है कि जो समाजशास्त्र है, Sociology है, और जो मनोविज्ञान है वो आपस में क्या होते हैं बेटा, ये अपना घनिष्ठ संबंध रखते हैं और मनोविज्ञान के बिना समाज सामाजिक संबंध बन ही नहीं सकते। मतलब कि यदि हम मनोविज्ञान के बिना होगा वो सामाजिक संबंध बनेंगे ही नहीं, ठीक है। मनोविज्ञान के बिना जैसे गुण दोष वगैरह उसके अंदर ईर्ष्या प्रेम वगैरह नहीं जगेगा तो संबंध कैसे बन जाएंगे बताओ। यदि आप हमसे प्यार करते हो, आप हमसे प्यार करते हो, वो दूसरे से प्यार करता है, तभी तो हमारे संबंध आपस में बनेंगे। मनोविज्ञान तभी तो कह रहा है कि मनोविज्ञान के बिना सामाजिक संबंध नहीं हो सकता, ये बोला गया है। प्रेम या हम ईर्ष्या करेंगे, कल्पना करेंगे आपस में हम दोनों, तभी तो ऐसा कुछ हो पाएगा। तो हम दोनों मतलब क्या होता है, हम सब लोग आपस में, तभी तो हमारा रिलेशन बन पाएगा। तो वो बोला गया है कि मनोविज्ञान के बिना सामाजिक संबंधों मतलब संबंध बन ही नहीं सकते, ठीक है। वो कह रहा है जबकि समाजशास्त्र का अध्ययन विषय सामाजिक संबंध ही है। अब देखो समाजशास्त्र का जो अध्ययन करना होता है वो सामाजिक संबंध ही होता है, आपस में जो सामाजिक संबंध होते हैं वही उसका क्या होता है, समाजशास्त्र का अध्ययन कहलाता है। उसके बाद में यहाँ देखो बोला गया है कि शरीर का कोई एक अंग संपूर्ण शरीर का संचालन नहीं कर सकता। मतलब कि शरीर का कोई एक अंग है वो संपूर्ण शरीर का संचालन नहीं कर सकता, जबकि सभी अंग मिलकर कार्य करते हैं, जबकि सभी अंग मिलकर कार्य करते हैं, बल्कि, ठीक है। उसके बाद में कह रहा है बल्कि सभी अंग क्या है, मिलकर कार्य करते हैं और इन अंगों के संचालन पर व्यक्ति की मानसिक स्थिति का प्रभाव पड़ता है। अब इसी का जब हम सभी हमारे देखो एक अंग तो काम करने करने का पूरा संचालन कर नहीं सकता, पूरी बॉडी को भी एक अंग तो मेंटेन नहीं करेगा, बल्कि सभी अंगों को करना पड़ेगा, मिलकर काम करते हैं। और वही बोला गया है इन अंगों के संचालन पर व्यक्ति की मानसिक स्थिति का प्रभाव पड़ता है और जैसी मन स्थिति में कार्य किया जाता है। अब कह रहा है जैसी मन स्थिति में कार्य किया जाता है, कार्य की सफलता असफलता के अनुसार निर्धारित की जाती है। मतलब कार्य करने की सफलता और असफलता होती है वो तदनुसार निर्धारित की जाती है। प्रसन्नता पूरक एवं उत्साहपूर्वक किए गए कार्यों के परिणाम सकारात्मक होते हैं। देखो जो प्रसन्नतापूर्वक जो कार्य होते हैं, उत्साहपूर्वक जो कार्य होते हैं, कि ये कार्यों के जो परिमाण है वो सकारात्मक होते हैं, जबकि आवेगपूर्वक और खिन्नता की मन स्थिति में किए गए कार्य का परिमाण नकारात्मक या हानिकारक होते हैं। जब समाज के सभी अंग, देखो कह सकते हैं समाज के सभी अंग शरीर के सभी अंगों की भांति कार्य करते हैं, जब समाज के सभी अंग शरीर के शरीर के सभी अंगों के भांति जब कार्य करने लगते हैं तो व्यक्तित्व मन ही की तरह, मतलब की तरह जो आ, कह सकते हैं जो समूह मन होता है, समूह मन कह सकते हैं, ग्रुप माइंड बोलते हैं इसे, समूह मन को भी होता है। तो इसके बारे में बोला गया और साथ ही साथ कहा गया इस समूह मन की परिमाणित ही धार्मिक उत्सवों एवं युद्धों के रूप में होती है। इतना लिखेंगे और लिखेंगे उपरोक्त तथ्यों से ये बात स्पष्ट हो जाती है कि समाजशास्त्र मनोविज्ञान घनिष्ठ रूप से संबंधित है। समाजशास्त्र और मनोविज्ञान है वो घनिष्ठ रूप से संबंधित है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को पूरा लिखेंगे। अब कोई भी दिक्कत है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत कोई भी समस्या आ रही है तो आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप इस तरीके से इसको लिख के आएंगे। ठीक है बेटा, तो आप इसको एक बार नोट कर लेना, दोबारा से इसको एक बार एक्सप्लेन कर लेना, पढ़ लेना, समझ लेना और आपको समझ आया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। Thank you for watching this video, bye bye.